तो अभी देखते हैं अगर हम एक Numpy array को क्रिएट करेंगे तो उसको सेव और लोड कैसे कर सकते हैं। तो यहाँ पे जो है हम लोगों ने एक Numpy array को क्रिएट कर दिया जिसमें ये सब वैल्यूज़ प्रेजेंट है। तो अगर इसको सेव करना हो तो हम लोग N P dot save करेंगे और यहाँ पे हम लोग इसको कोई नाम से सेव करेंगे और मैं इसको सेव कर रहा हूँ माई Numpy के नाम से। और यहाँ पे बस सेकंड पैरामीटर जो है, जो भी मुझे Numpy array को सेव करना है उस ऑब्जेक्ट को पास कर दूंगा। ये हम लोगों ने सेव कर दिया है। सेव करने के बाद अगर मुझे यूज़ करना है तो वापस लोड तो करना ही पड़ेगा। तो मैं यहाँ पे N P dot load method use करूँगा और यहाँ पे जिस नाम से सेव किया था उस नाम को लिखूंगा और एक्सटेंशन दूंगा डॉट एन पी वाई। तो ये dot N P Y stands for NumPy array. तो बस एक्सटेंशन दे दिया और एन टू में स्टोर कर दिया और ये जो है मेरा Numpy array हो गया। तो यहाँ पे मैंने इन वैल्यूज़ को स्टोर किया था और इसको फिर से मैंने लोड कर दिया यहाँ पे। तो मैं एन वन को प्रिंट कर देता हूँ। तो ये मेरा Numpy array already existing है, तो मुझे इसको सेव करना हो तो मुझे N P dot save use करना है और मैं इसको सेव करूँगा मान लीजिए माई अरे के नाम से और यहाँ पे ऑब्जेक्ट है एन वन। तो मैंने सेव कर दिया इसको। मुझे फिर लोड करना पड़ेगा एन पी डॉट लोड और लोड करूँगा मैं my array dot N P Y के नाम से। यहाँ पे मुझे बस एक जो है कोड देना पड़ेगा और मैं इसको स्टोर करूँगा न्यू एन वन और मैं अभी न्यू एन वन को प्रिंट कर देता हूँ, राइट। तो मैंने इसको जो है माई अरे में स्टोर किया था। इसके बाद मैं लोड कर रहा हूँ और एक नए ऑब्जेक्ट में स्टोर कर रहा हूँ न्यू एन वन और ये मेरा न्यू एन वन है यहाँ पे।